ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यराशिफले 5 अप्रेल 2024 शुक्रवार का दिन है चैत्र महा के कृष्ण पक्ष की एका रशी ती थी है इस दिन पाप मोचनी एका रशी रहेगी सभी भक्त जनों और माताओं बहनों को इसी दिन 11 का व्रत रखना है एका रशी की व्रत कथा एवं एका रशी की अधिक जानकारी हमारे चैनल पर आपके लिए प्रस्तुत की जाएगी उसको आप जरूर देखिएगा और जरूर सुनिएगा तथा अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजेगा धनिष्टा नामक नक्षत्र होगा तथा कुम विराशी में चंद्रमा विराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में होंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारण वस पश्चिम दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो दही खाकर के यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की प्रातह साड़े दस बजे से शुरू हो करके दो पहर बारा बजे तक रहेगा इस दोरान यदि किसी भी प्रकार का शुब या मांगलिक कारिकरम करना हो तो उसे वर्जित माना जाएगा क्योंकि राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मांगलिक कारिकरम संपादित नहीं किया जाता है हलाकि राहुकाल का निर्णय आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथ्वा केलेंडर के अंसार कर सकते हीं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की मीन राशी में वहीं चंद्रमा कुम्ब राशी में मंगल ग्रह कुम्ब राशी में बुद्ध ग्रह मेस राशी में देव गुरु ब्रहस्पती जो की मेस राशी में शुक्र ग्रह मीन राशी में राहुग्रा मीन राशी में तथा केतू ग्रह कन्या राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार व्रशाप करक कन्या व्रश्चिक एवं कुम्ब ये पांच राशियां सबसेदिक भागिशा लिरेने वाली है कारिक्षितर में इनको उन्नति और प्रग को छे बच करके 33 मिनिट पर होगा शुब मुर्थ की अगर हम बात करें तो शुक्रवार का दिन है पाप मोचीनी एका रशी है और यदि आप कोई भी शुब काम करना चाते हैं मांगलिक कारिक्रम करना चाते हैं तो जो सबसे पहला चोग्रिया रहेगा शुब मुर्थ रहे परान निकाल याने शाम के समय साड़े चार बजे से ले के छे बजे तक चर का चोग्रिया रहेगा इस दोराण यही आप कोई भी शुब काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे नया काम करेंगे تو आपको अधिक से अधिक फाइदे का से योग निर्मित हो सकता है अब हम आपको मेस से ले करके में इन सभी 12 राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अल तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो अपनी योजनाओं को क्रियानवित करे जल्दबाजी में कोई भी निर्णे न ले तथा पुरानी गल्तियों को बिल्कुल भी न दोराएं किसी प्रकार का जूटा आरोप प्रत्यारोप आपके उपर लग सकता है अंजान व्यक्तियों के सला पर ध्यान ने देकर अपनी बन भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की किसी विश्ष्ट कारी को पूरा करने में आपकी मेहनत आज कामियाब होगी जैसे घर और समाज में आपका योगडान रहेगा आपके काम की तारीव और आपको मान स मान भी मीरेगा आपके आत्मिश्वास और स्वाभी मान में इजाफा होगा परन्तु अति आत्मिश्वास के कारण अपना कुछ नुकसान आप कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के कारियों से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में सफेद फ कुछी संबंदी कारियों में व्यतित करेंगे जैसे आप मैंसिक वर शारीर क्रूप से काफी हड़ तक अपने आपको उर्जाबान महसूस करेंगे किसी खास उपलब्धी को हासिल करने में आप सक्षम रहेंगे कोछ समय समाजिक गतिविधियों में आपका व्यतित होगा को कोई ऐसा समाचार आपको मिलेगा जिससे मन में नकारात्मक विचार कुछ समय के लिए उत्पन होंगे लेकिन बाद में सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा उपाई के रूप में गणेश जी को यदि आप दूरवा चड़ा देंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आपकी विनम्र तथा सहयोगी स्वभाव दूसरों के लिए मिसाल बनेगा तथा घर और आसपास के वातावरन में आपकी तारीफ और मान समान जैसे इस्तित रहेगी पडोसियों के साथ चल रहा कोई पुराने मदभेद दूर करने के लिए उत्तम समय है कभी कभी ऐसा लगेगा कि आपके स्वभाव की वज़े से लोग आपको उपयोग कर रहे हैं इसलिए किसी की मदट करने से पहले उसकी मनशा को समझना अति अवश्यक होगा वर आपका डेन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की भविश्य संबंदी फेसलों को लेने के लिए आज बहुती उत्तम दिन है किसी अंजान व्यक्ति से अचानक मुलाका आपके भाग्योदय संबंदी द्वार खोल सकती है योवर्ग अपने किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस करेंगे परंतु उत्तेजना और क्रोध के सभाव से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में मसूर की दाल और गुड गाई को खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका क्रीम होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी भी परिस्तिती में अपने आत्मिश्वास वा आत्मबल को कमजोर न होने दे इस समय तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे और भाग्य आपका सहयोग करेगा परिस्तितियों अनुकूल है इसका भरपूर उपियोग आपको करना चाहिए संतान पक्ष की चिंता रहेगी विध्यार्तियों को अपनी किसी विशेस कारी में सफलता प्राप्त होगी उपाई के रूप में यदिया भगवान गनेश जी क के मंदिर में सफेद रंग का कोई भी फूल चड़ा देंगे तो आपका देन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज परिवार संबंदित कुछ महत्वपूर्ण निरनाय आपको करने पड़ेंगे जो कि बहुत ही सकारत्मक परिणाम आपको देंगे किसी खास व्यक्ति से मुलाकार लाबदायक सिद्ध होगी आपके रुके हुए काम पूरे हो क्योंकि वापसी के जंभावना बहुत ही मुस्किल रग रही है इसलिए उधार पैसा देते समय बहुत ही साउधानी बरत्नी की आउशक्ता होगी उपाई के रूप में भोजन के बाद एक लोंग इलाईची खाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भाग समशाली व्यक्ती से मुलाकात आपको एक नई दिशा प्रदान करेगी पैत्रिक संबंदी मामलों को सुलजाने के लिए देन बहुत ही शुब है पैसों का लें देन इस्तिगित रखे क्योंकि इसकी वज़य से संबंदों में दरार उत्पन न हो सकती है घर के किसी सदस्य के स्वास्त को लेकर चिंता रहेगी और कुछ महत्वपूर्ण काम इस्तिगित आपको करने पड़ सकते हैं नय जन संपर्क आपके लिए फाइद्यमन साबित होंगे उपाई के रूप में भोजन के बाद यदि आप कोई भी मीठी वस्तु खाएंगे तो आपका दिन शुफल में करेगा बच्चों की किलकारी संबंदि शुब सूचना मिलने से परिवार में उत्सव भरा माहुल रहेगा किसी अटके हुए काम को पूरा करने के लिए उचित दिन है अपनी योजनाओं को क्रियानवित करने से पहले उसके सभी पहलूओं पर भली भाती विचार करे ब अक्षियों को छट के ऊपर दाना डालना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आपके साथ कुछ ऐसी इस्तिती घटि थोरने के वाली है जिससे आपको लगे जो है समय अधिकतम व्यतित होगा उस संबंद में दस्तावेज भली भांती आपको चेक करना चाहिए पैसो के लेंदेन में भी साउधानी बरतने की आउशकता होगी और उपाई के रूप में भगवान विश्नुजी के मंदिर में चने की डाल का दान करना आपके लिए खुशी का वाटवरन रहेगा किसी विशेस मुद्दे पर विचार विमर्श होगा युवाओं को अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत मिलेगी और भविश्य संबंदी फैसलों को लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत आएगी कभी-कभी आपका शंकालु से आपको बचना चाहिए तनाव पूर्ण सिती भी बनेगी लेकिन आपको धैर और शांती से सभी कार आपको करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक हो अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज गरह की स्थितियां पूर्ण तहा आपके पक्ष में है काफी लंबे समय से चले आ रही किसी परेशानी से आपको निजात मिलेगी अब अपने आपको तनाव मुक्त महसूस करेंगे और अपने व्यक्तिकत कारियों पर आपको ध्यान देना चाहिए आर्थिक मामलों के लिए ठोस नरणे लाब दायक सिद्ध होंगे उपाई के रूप में यदि आप अपने मस्तक पर लाल कुम कुम का तिलक लगाएंगे तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आ और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्का लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्म साधर धन्यवाद